सब्सक्राइब जी मेहा कुल विंदर कौर और तड़े सब दा बहुत-बहुत स्वागत है दा कौरवर्ड देविच आज जैसे लिए तड़े लेक्टिया यहां ग्रीन लसन हरा वाला लसन यानि की ग्रीन गालिक इस दा अचार और नाली अद्रक और हरी मिच इस अचार देव करेंगे ताकि मिट निकल जाए और इसे लिए चृलके उतार लिए वाशक करने दोश्र करस माइन वाश नाल ही हरी मिच लाइन वह बाष स्ट्रेम जरस नहीं की डंडियां जो है हरी मेच दियां उसों निकाल लबांगे और अधरक और हरी मेच नो असी बिना पानी दे जो है पीस ना है और हूनसी इते हरा लसन ले तुसी देख सक्झे, और इज़े जो येलो पार्ट है जो जो है पीस चुक्या है तुससी देख सकते हो और हूं चीजान जो है प्रॉपर तूपदे वीच ड्राइज हो सकन्द सारे से दिन तूप मिलेगी और तरीके नल ड्राइज हो जांदा है और ज़दो अधरक और हरी मीच दे पेस्ट नो तूपए रख्या होएगा ता असे इसनो थोड़ी थोड़ी देर बाद हिला दमांगे ताकि जो इज़दा पानी है और प्रॉपर सुख जाएगा और सबस्ट जो है उभी सुख जाएगा सो साड़ा पेज जो है तुसी देख सकते हो कि सुक चुक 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 जाया गरम करना है मामू लीजिया उसो ठंडा करांगे उन जिस वी बॉल देविच तुसी अपने अचार नो मिक्स करांगे उसे विच असी सारे अध्रक लसन जो है उस अपनों असी एट करांगे आपने मैं पतीले देविच मिक्स कर रहे हैं ताकि अच्छे तरीके देना सार प्रिजरवेटिवस उस तो पहला असी एथे लसन जो है 500 ग्राम दे करीब लिया है और 300 ग्राम असी इस दे विच अध्रक एट किता है और 300 ग्राम ही हरी में चैत्य आट किती है तो एन एक अचार दी कॉंटिटी दे लेई मेरा 200 ग्राम दे करीब नमक लग जाएगा क्योंक यूज़ाओ मैं यूज़ कर रही हम मेरी इनी अचार देले इनी कॉंटर्टी बहुत इनफ है तो इत्या से हल्दी पाउडर एना ही यूज़ करेंगे पंजाग ग्राम दे करीब मैं यूज़ कर रहे हैं अमचूर पाउडर ना साड़े अचार नुखटा पान मिलेगा ताकि हल्दी नमक और अद्रक लसन दी पेस्ट और जो सारा मसाला है उज़े विच वदिया तरीके देना मिक्स हो जाएग मिकस करोगे फिर फीर फीर थोड़ा सारा रह जन्द है but कि जल्दो हूँनसी इसदे विच तेल मिकस करांगे जोड़ा ःट जो अ च्छार है इस वदियातिक मिक्स करना है तुसी देख सक तो जब थोड़ा नमक नीचे रह चुकर नहीं हो रहा जा इस सारा जो है सब्सक्राइब वदिया त्रीके दिनाल मिक्स हो जाए तो मैं बाद देविच इस थोड़ा सारा ओयल हो एड कितना सी अचानू मिक्स करने तो बाद असी अथी अचानू पंच तो छे तुप जरूर लगवा मांगे जिस देशनाल सब्सक्राइब नाल अचार ज अचार देविच कोई भी गंदी चम्मच या गिली चमच नहीं मारो जिस दिनाल अचार जो है सड़ा खराब नहीं हुंदा और अचार भी पंच तो छे साल तक बहुत वदिया चलता है अगर खतम ना होई ते खतम हो जाए फिर तक अला लगी है बाकि पंच तो छे साल तक अचार खराब नहीं हुंदा है सो हुनसी इसनों जार दे वीच एड़ कर लगे और प्लीज फ्रेंट कमेंड करके जरूर दस्या करो कि तानु मेरी रेसिपी जो है किस तरह दी लग दी है क्योंकि तड़ी कमेंड से नाल मॉटिवेशन मिल दी है और असी अपनी रेसिपी ज जिनल तयार हो जाएगा खान दे ली और तानो मेरी याज दी रेसिपी किस तरह दी लगी जरूर दस्यो और नेक्स रेसिपी दे लेई देख देरो दौकार वर्ल्चैनल और bell icon प्रेस करना न पूलना ताकि bell icon प्रेस करोगे ताम मेरी आनवली रेसिपी दीनों जो नोटिफ का सक दियो, सो दिख दे रो नेक्स स्पीज लाइ, कॉर वर्ल थैंक यू